तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आल आफ योग बिंदा जीस फोरम, स्वागत है, आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल बिंदा जीस फोरम पे, तो फ्रेंड्स, बिटीएसी बिहार आईटीए इंस्ट्रक्टर और आईटीए वाइस प्रिंस्पल जो बिटीएसी, बिप मैं आपके सामने सेर करने वाला हूँ, क्योंकि मैं लगतार पिछले 6-7 महिने से जो आईटीए को कवर कर रहा हूँ, बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जो कवर की हैं, लेकिन बार-बार आप लोग के द्वारा देखके पूछना ऑथेंटिक क्या है, तो इस पर मैं ज्यादा काने वाला, ठीक है, कुछ अता पता है नहीं, तब भी कुछ भी लोग बोले जा रहा है, कुछ, अब क्या है क्या नहीं, उस पर ज्यादा बात नहीं करना है, आप लोग बार-बार जो पूछ रहा है, मैसेज कर रहा है, मतलब एक है कैंडिट, मैं लिस्ट देखाँ हूँ, कि आप लोग इतना तो विश्वास बनाए हैं, मेरे उपर तो थोड़ा सा ट्रस्ट बना के और रखिये, जॉइनिंग तक, डीवी तक, डीवी तो हो गया, फाइनल मेरिट लिस्ट, तो क्या है अपडेट, रूमर को दूर करेंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे चैनल हो गया ह हैं, योट्यूब पे, जो कुछ भी, कुछ भी बोल के निकल जा रहा है, क्या है, क्या नहीं, उनसे कुछ मतलब नहीं है, जो ऑथेंटिक है, जो ऑथेंटिसिटी है, उसको बरकरा रखना है, ठीक है, तो क्या है अपडेट, देखते हैं, सबसे बड़ा अपडेट यह है कि बिटियसी आईटियाई इंस्टक्टर का जो फाइनल डिवी है आईटियाई वालों का एंड हो गया है फाइनल लिस्ट और डिवी के बाद लोग अपने अपने एक एस्पेक्टेशन है उसको क्वेरी के रूप में पूछ रहे हैं तो मैं आप लोग एक चीज़ अस्पेश्ट कर दो बिटियसी आईटियाई बिहार आईटियाई इंस्टक्टर में जितने भी आईटियाई केंड रेट है उनका प्रॉसेस एंड हो चुका है यानि उसमें कोई भी किन्तू परंतू वाली बात नहीं है और वो लोग अब टेंशन फ्री रहें जो हो गया सो हो गया जिनका नहीं हुआ नहीं हुआ जिनका हो गया हो गया आई होप इट विल भी पब्लिस्ट रिगार्डिंग फॉर्डर देज कुछ भी हो सकता है ठीक है वेटिंग लिस्ट का प्रावधान बिहार में नहीं है लेकिन आग लोग बोलेंगे कि सप्लिमेंटरी रिजल्ट टीचर में दिया जा रहा है तो यह प्रोसेस देखते हैं यहां पे सवागुना का प्रावधान है सवागुना केंडियेट को बुलाएगे तो डीवी उसमें भी सीट बत जाएगा तो एक चीज़ मैं बता दूँ दुबारा डीवी का जहां तक मुझे पता है कि मैं बता रहा था कि खुद चांस है चांस है लेकिन अब 50-50 चांस है में भी कहा यह जा रहा है कि वह वेकेंसी जो बच जाएगा ध्यान से सुनिएगा जो अपडेट मुझे पता होता है मैं वही आपके साथ से रहता हूं 50% है कि में भी कहीं जो बारा उसको कर ले और नहीं तो नेक्स वेकेंस कर रखे थे कि सेकेंड लिस्ट सेकेंड लिस्ट तो इसके लिए सौरी टुसे जो इन्फोर्मेशन मुझे उस समय था और अब जो अपडेट है थोड़ा सा उसमें स्लाइटली चेंज है और यह बीटीस से मेरे नहीं हूं भी हाई गॉर्मेंट में नहीं ठीक है तो इसके ल सेकेंड लिस्ट का प्राव बहुत कम चांस है क्योंकि लगवा लगवा जितने सी बीटी क्वालिफायर से सब को बुला लिया गया है यह पहला अपडेट हो गया दूसरा अपडेट रिजल्ट यह पब्लिस को लेके फाइनल तो इतना आप लोग ध्यान रखिए कि आप लो पहले आएगा अगस्त का फर्स्ट विक मतलब कि इतना उमीद बना कर रखिए पांच से लेके आठ अगस्त पांच से लेके आठ अगस्त के बीच में आप लोगा रिजल्ट मतलब कि यह मैं एक दो दिन मतलब जो मुझे बताया है कि मैं एक्स्ट्रा लेके चलो पांच अग यह डाउट मुझे लगता है आप लोगा किलेर हो गया है बाकि BTSC का जो ओफिशल वेबसाइट है उसको विजिट करते रहे हैं जो भी अपडेट होगा मैं आपको जरूर दोंगा आप लोग जैसे मुझे कोई अपडेट मुझे बताईए वो लोग बताएं जो BTSC से जूड़ हुए है और वहाँ मतलब की जो ओफिसयल ओफिस से जो इंटिमेशन मिल और सेर करें किसी कि दूसरे के बात को ना सेर करें क्योंकि मैं किसी दूसरे के बात नहीं जो लोग जैनुनियने उन्नी के बात पे विश्वास करकर आपको यह बताता। दूसरा अपडेट है BTSC ITI इंस्टर्टर डिगीरी डिप्लोमा स्कूर्टिनी को लेके तो मैं पहले भी बता है कि जो मुझे जानकारे मिला डिवरिंग डिवी फॉर आईटी आई कैंडिट के लिए जो हो रहा था कुछ कैंडिट मतलब की वहाँ पे थे उनको हिंट दिया गया और बताया गया कि आप लोग ज़्यादर टेंशन डिगीरी डिप्लोमा वालों में है द्धान से सुनिये कैं मेरी बात मैं भी मंडे को मीटिन है तो जो है प्राइवेसी के तौर में आपको मैं कुछ बताऊंगा ने लेकिन इतना चान लिए कि मंडे को जो मुझे बताएगा है कि मीटिन है मीटिन के बाद ही जो चीज क्लियर होगा क्योंकि नमबर आफ मल्टिपल पोस्ट सिंगल कैंडिट अपलाई किया है ध्यान देने वाले बात है तो एक्स्प्रियेंस को लेके थोड़ा सा ये मामला फसा हुआ है नेक्स्ट विक में बुद्धवार के बाद कभी भी आपका स्कूटनी के लिए पोर्टल खुल जाएगा ये आप लोग टेंसर फ्री रहेगे एकदम किलियर है बुद्धवार तक और डीवी के लिए उसके अगले विक यानि कि 27-28 के बात से आपका कहीं डीवी का प्रोसेस इस्टार्टो पहले बतायता हूँ डीवी में पहले जो छोटे ब्रांच है और साथ में कोई एक बड़ा ब्रांच या एदर इट विल भी फिटर और एलेक्टिशन दोनों में से कोई एक को स्लेक्ट करके यह धीर धीर करके निकाला जागा क्योंकि और यहाँ पे सीट भी जाएदा है और नमबर और केंड़ेट कंपेर टू आई टीए यहाँ पे जाएदा है मिनमम थ्री डेज अगर आज 19 तारिक है एक एक जामपल दे रहे हैं तो 19 खूलेगा तो 22 को एंड हो जाएगा यह चीज ध्यान के रखिए तो अपने जो भी है अपने डॉक्मेंट एकठा करे लिजिए ओके रहिए एड्मिट कार्ड जो आपका किसी का भूल गया तो उसमें जाएदा परसान नहीं होना है तो यह चीज के लिए होके अब रूमर जो फैला हुआ है BPSC ITF वाइस प्रिंसिपल का जो एकजाम है 14 जुलाइक हो था उसके बाद आप इसका डेट भढ़के दो अगस्त को हो गया है मैं ख़र खुद भी TST में बात किया BPSC में बात किया फिर आज भी बात किया एक चीज असपरस्ट प्रत पता दे वहाँ पर बैठे जो भी टेली कोलर है उन्होंना असपरस्ट बता रहा रूमर पर विश्वास नहीं करना है साथ आट लोगों का मैसेज आया मेरे बास कॉल भी आया कि क्या फिर से देट एक्सेंड होगा कुछ लोगर अप्टूबर नॉम्बर दिसम्बर कभी नहीं दो अगस्त को एक्जाम है उन्हों बार बार यहीं बुला कि जो सिडूल एक्जाम है सम उस तारिख पर ही एक्जाम होगा अगर ऐसा कुछ बहुत वर्स्ट केस में होता है तो उसका अप्डेट जाएगा लेकिन ऐसा वर्स्ट केस नहीं है आप दो अगस्त को मान के ही त्यारे कीजिए एक्जाम उसे दिन होगा बार बार लोग पुछतें के सब ओ क्या चैनल यह बोल रहा है यह चैनल बोल रहा है कुछ लोग आपके जैसे ही लाइब आपके कुछ भी बोल रहा है लेकिन उनका कुछ अत्ता पता नहीं है भाई मैं नहीं जानता हूं क्या कौन क्या है उससे कोई मतलब नहीं है कितना knowledge है उनको तो मतलब कि मैं क्या बोलू देख आप ही लोग के तरह बताया है इससे जादर मैं कुछ नहीं बोलूँगा क्या नहीं है क्या है क्या सही है क्या गलत है वो आपके उपर है वो आप जानी है ठीक है मुझे ज्जो अपडेट मीचरा मैं बतायता हूँ एक चीज में आस पष्धा स्पर्ष बताता हूं कि जब जनकारी मुझे प्राप्त हो जाती है तभी मैं बताता हूं कॉपी नहीं करता किसी क्या ठीक है तो प्लीज आप इसको मेरे पास इस तरीके के मैसेज ना करें कि सरो लोग क्या करें अगर मैं कुछ बोल ला हूँ तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब किये हैं बेल आइकन को प्रेस किये हैं आपको जो अपडेट मिलता है प्लीज I have been I have been covering ITI instructor last six month ठीक है तो इससे जादे और मैं कुछ नहीं बोलूँगा जब मैं स्टार्ट केया तो उससे में कोई इसको कवर भी नहीं कर रहा था ठीक है इससे जादे और मैं कुछ नहीं बताउँगा और अथेंटिसिटी या और लगभभभभ इतना तो मैं कि लगभभभ जितने भी आप लोग ITI के candidate हैं वो लग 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 authenticity कितना है मेरा वो आप लोग जानते हैं तो बस मैं यही बोलूँगा कि टेलीग्राम चैनल को जॉइन कर लिजिए जो लोग का वीडियो छूट जाता है वहां से देख लिजिए जो भी अपडेक्ट मैं देता हूं वहां से देख लिजिए दूसरे की बातों विश्वासना किजिए चैनल को एक बात सब्सक्राइब करके सेर कर दीजिए चाहते ज्य